पूंबई के निकट वचरे सुरी में दो दिन का अच्छे पातल अच्छी साधना सिफिर का आयोजन होने जा रहा है इसमें सवा लाक मंद्व से लेकर पाच लाक मंद्व का विशेश अनुस्ठान होगा इस सिविर में गोपिनी वीधी से लश्मी साधना संपन करवाई जाती है अगर आप कर्ज ब्यापार में असफलता, नोकरी में असफलता, प्रमोशन, धन से संबन्दी दिविवाद को समाप्त करना चाते हैं तो इस साधना के द्वारा सुप संबन्दी प्राप्त कर सकते हैं इस रोमान चेफ विशे को अगर आप सीखना चाते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक की दिया है, वहां से पॉम भर सकते हैं नमस्कार, दिवियोगासन की तरफ से मुंबई के निकट पितामबरा देवी यानि माता बगला मुखी मंदिर के नियर्मान होने जा रहा है आप से सहीव की अपक्षा रखते हैं अगर आप सहीव करना चाहते हैं तो आप बैंक ट्रांसफर, प्रेटियम या यूपियाई के द्वारा दान कर सकते हैं और यह दान इंकम टेक्स के आईकरधारा, एटीजी के अंतरगर टेक्स में छोटका लाब भी ले सकते हैं इसके बारे में अधिक जानकरी नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है इस मुद्रा में माता सरुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् और जब जिसके उपर माता लचमी की करपा होती है उसके उपर लचमी स्वेन पसंद नो हो जाती है तो लचमी की करपा से हर तरह का wealth हमें मिलता है, सुख समध्धी हमें मिलती है जब आपके पास लच्छ में आ जाती है तो विग्नसंतोसी भी बढ़ जाते हैं जलने वाले भी बढ़ जाते हैं आपका बुरा चाहने वाले भी बढ़ जाते हैं ऐसे समय माताकाली की शक्तियां आपको सपोर्ट करती है कि हर तरह के शत्रूर से आपकी रच्छा होती है आप ये मुद्रा किसी तरह की शक्ति की उपासना में इस मुद्रा का उप्यूग किया जाता है। इसके आलावां त्रिपर सुन्दरी की साधिना में ये विशेश दोर पे एंुद्रा लगाया जाती है। तिखंडा मुद्रा हमारी स्रीफ प्रिकार की मुनुकामलाओं को पूर्ण करता है, हमारी योगिताओं को बढ़ाता है, हमारे अंदर मार्केटिंग स्किल भासनकला की छम्ता को बढ़ाता है, बाचित की छम्ता को बढ़ाता है, मनुस्य के ब्रक्तितु को प्रभावसली बन से यह मुद्रा पांच मेट लगाएं यानि कोई भी ब्रक्ति यह मुद्रा का उप्योग कर सकता है उनके जीवन में योगिता बढ़ती है धनकी समस्या ठीक होती है और शत्रु से मुट्टी मिलती है सुरच्छा मिलती है यह अपने आप राप्त होता सवाल है कि मुद्रा अगर आप जैने नहीं बैठ सकते हैं तो किसी कुर्सी पर या सोफा पर शांत होकर बैठ जाएं अब देखिए विजिस्स्त मुद्रा मानी जाती है तो इसका हाथ हमने ऐसे रख लिया देखिए इस तरीके से एक तरीका है हाथ जोड़ना लेकिन इसमें क्या करते हैं इस त इस तरीके से सामने से इस तरीके से दिखेगा इस तरीके से साइट से और यह सामने से यह मुद्रा होती है बीच में यह खाली होती है ऐसा अब देख रहे हैं तो इस तरीके से यह मुद्रा आपको लगाना है यह मुद्रा मानी जाती है मैं फिर से बता रहा हूं कि हमने यह उंगली को जोड़ लिया यानि हाथ जोड़ना है यानि दोनों हाथों को चिक्का लिया यहाथ जोड़ने की मुद्रा है कि दोनों हाथों को चिक्काते नहीं हाथ को खुला रखते हैं तो यह इक एक मुद्रा को जोड़ कर और दोनों को यह उंगलिया है इनको जोड़ते नह इसको जोड़ते नहीं है इसको इस खुला रखने के बाद इसको मोड लेते हैं यह इस तरीके से जासे सामने से यह इस तो कि बीच में खाली होगा जगह यह इसलिकर से दस बार सांवाने प्रणायम करें जब ये मुद्रा के साथ प्रांशक्ति जोड़ी जाती है तो मुद्रा के शक्तियां तेजी से बढ़ जाती है मुद्रा हमेशा से निर्जिव मानी जाती है तकि जब प्राण शक्ति जोड़ी जाती है तभी ये मुद्रा कारे करती है और इसके लिए कोई धर्म का मुद्दा नहीं है कोई भी बगति इस अभ्यास को कर सकता है और जो साधना करता है जो शक्ति के उपासक है उनके लिए त यनि 5 मैटे के अभ्यास करें कि इसके पदधे साक ना करें जो लोग शक्ति को पाशको है और जो लोग नहीं है सामन तहार रोज 5 मैटे मुदरे लगाए देख लिए ये पांसपर लगाने के बाद दज बर प्राणाय करें चार से पार्ट मेंटर समय लगेगा सुबह दोपार शाम रात कभी भी किसी भी समय अभ्यास किया जा सकता है इसमें कोई नियम नहीं है सोम और मंगलवार बुदवार गुरवार ऐसा भी नहीं है जब भी समय में करें कि रोज कम से कम एक बार आप दो तिन बार भी मुद्रा लगा सकते हैं दिल में दो तिन बार लेकिन कम से कम एक बार जरूर करें और जब 15-20 दिन तक अभ्यास हो जाएगा आपका ऐसा लगेगा जैसे आपकी सीखने की छंता बढ़ रही है आपकी ग्रास से उसे जावरत किया जाता है इसलिए यह बहुत शक्ति साली मुद्रा होती है त्रिखंडा यह विशिष्ट मुद्रा देवी की पूजा में शक्ति की उपासना में लगाया जाता है आप दुर्गा माता की पूजा कर रहे हैं इसी देवी की पूजा कर रहे हैं यह मुद्र धन्यवाग।